Hi guys, welcome back to the channel TheCoders TV. तो भाई आज हम लोग जो है हमारी नई सीरीज़ एक स्टार्ट कर रहे हैं Spring ORM. ठीक है, तो हम लोग अभी तक जो है स्प्रिंग की कौन-कौन सी सीरीज़ देख चुके हैं। हम लोग स्प्रिंग कोर देख चुके हैं, स्प्रिंग JDBC देख चुके हैं। अब थर्ड जो सीरीज़ हमारी काफ़ी छोटी सी सीरीज़ होने वाली है पाँच छः वीडियो के साथ, वो है हमारी Spring ORM. तो सबसे पहले आज हम लोग ये समझेंगे कि Spring ORM होता क्या है और हमारे पास जब स्प्रिंग JDBC था तो Spring ORM आने की क्या ज़रूरत पड़ी। ठीक है, तो let's begin with the today's topic. तो सबसे पहले देखेंगे Spring with ORM frameworks. Spring provides API to easily integrate Spring with ORM frameworks such as Hibernate, JPA, JDO, Oracle TopLink and iBATIS. तो कई सारे ORM framework होते हैं, जैसे कि तुमने देखा कि यहाँ पर Hibernate होता है एक ORM framework, ठीक है। अ, यहाँ पर क्या होता है, कई यहाँ पर Hibernate होता है एक ORM framework, एक होता है JPA होता है ORM framework, एक होता है JDO ORM framework, एक होता है Oracle TopLink और एक होता है iBATIS। ठीक है, तो ये सारे क्या होते हैं, ORM framework होते हैं। ठीक है, ये सारे जो होते हैं तुम्हारे ORM framework होते हैं, जिसमें से, जिसमें से सबसे पॉपुलर जो होता है तुम्हारा Hibernate होता है। इसके अलावा और भी कई सारे होते हैं, जैसे कि तुम्हारा iBATIS हो गया, JDO हो गया, ये सब जितने सारे बताए हैं। ठीक है, तो ये सारे ही पॉपुलर होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर होता है वो Hibernate होता है। तो स्प्रिंग को हाइबर, अ, स्प्रिंग को अगर हम Spring फ्रेमवर्क को, Spring फ्रेमवर्क को किसी भी Hibernate टूल के साथ यूज़ करते हैं, अब चाहे वो iBATIS हो जाए, चाहे वो Hibernate हो जाए, चाहे वो JDO हो जाए, तो उसी को हम लोग बोलते हैं Spring ORM। ठीक है, मतलब जो स्प्रिंग फ्रेमवर्क है हमारा, उसको अगर हम किसी भी ORM टूल के साथ यूज़ करते हैं, जो कि कई सारे हो सकते हैं, JDO, Hibernate, iBATIS, तो उसी को बोल देते हैं हम लोग I-, Spring ORM। जनरली हम लोग क्या यूज़ करते हैं ORM framework में, Hibernate को यूज़ करते हैं। ORM जो हमारा होता है Object Relational Mapping जिसको हम लोग बोलते हैं, इसमें हम लोग कौन सा ज़्यादातर टूल यूज़ करते हैं, Hibernate। ठीक है, अब advantages of ORM framework with Spring. There are lot of advantages of Spring framework in respect to ORM frameworks. There are as follows. Less coding is required. ठीक है, तो सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि Spring ORM का यूज़ करने से लेस कोडिंग करनी पड़ती है। By the help of Spring framework you don't need to write extra codes before and after the actual database logic. ठीक है, तो यहाँ पर हमें एक्चुअल मतलब डेटाबेस लॉजिक का मतलब किस तरीके से हमें रिकॉर्ड को सेव करना है, किस तरीके से रिकॉर्ड को डिलीट करना है। तो स्प्रिंग JDBC में अभी तक हम लोग ये सारी जो है चीज़ें जो थे लॉजिक्स होते थे वो हम लोग खुद लिखते आ रहे थे। जैसे कि तुम लोग ये देखोगे सेव स्टूडेंट का लॉजिक, अपडेट स्टूडेंट लॉजिक, सारे लॉजिक्स खुद लिखते आ रहे थे। तो Spring ORM में ऐसा ही नहीं होता। Easy to test, Spring IOC approach make it easy to test the application, ठीक है। Better exception handling, integrated transaction management, ये और भी काफ़ी सारे होते हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो यही वाला होता है। अब हम लोग ये देखेंगे कि जब हम लोगों के पास यहाँ पर JDBC था तो हम लोग ने Spring JDBC क्यों पढ़ा, ठीक है। जब हमारे पास JDBC था तो हम लोगों ने Spring JDBC क्यों पढ़ा, और जब Spring JDBC था हमारे पास तो हम Spring ORM क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है कि कोई ना कोई डिसएडवांटेज रहा होगा JDBC में, तभी हम लोगों ने जो है Spring JDBC का यूज़ किया, ठीक है। तो JDBC में कोई ना कोई डिसएडवांटेज रहा होगा। उसी तरीके से जो Spring JDBC है उसमें भी कुछ ना कुछ डिसएडवांटेज रहा होगा, तभी हम लोग क्या है Spring ORM use जो है पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब Spring ORM के बाद और भी एक चीज़ आती है जिसको बोलते हैं Spring Data JPA, ठीक है। तो तुम लोगों ने ज़रूर इसका नाम सुना होगा Spring Data JPA का। तो ये भी चीज़ जो है हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक है। और ज़्यादातर जो यूज़ होने वाली चीज़ होती है तो ये जो सारे तीनों टूल, चारों जो मतलब हमारे यहाँ पर टूल्स हैं, ये सारे टूल्स जो हैं ये डेटाबेस से इंटरेक्ट करने के लिए हैं। ये सारे जो फ्रेमवर्क हैं यहाँ पर ये किस लिए यूज़ होते हैं, डेटाबेस से इंटरेक्ट करने के लिए, ठीक है। लेकिन इसमें से सबसे ज़्यादा जो यूज़ होने वाला होता है, मोस्ट पॉपुलर है ये आज के करंट समय में, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर है वो है तुम्हारा ये Spring Data JPA, ठीक है। अब Spring Data JPA क्या होता है, ये एक अलग कहानी है। ये सब ये क्या होता है, बेसिकली Hibernate की इम्प्लीमेंटेशन क्लास है ये, ठीक है। तो Hibernate की इम्प्लीमेंटेशन क्लास का मतलब क्या हो गया वो हम लोग सब देखते हैं अभी आगे। तो सबसे पहले देखेंगे कि वर्किंग विद JDBC, हम लोग JDBC में किस तरीके से वर्क करते थे। तो JDBC में लेट सपोज हमारे पास जावा प्रोग्राम हमारा होता था और ये हमारे पास ऑब्जेक्ट होता था। अब ये ऑब्जेक्ट जो है हमारी किसी भी क्लास का हो सकता है। लेट सपोज हमारी कोई स्टूडेंट क्लास होती थी, ठीक है। अब इस स्टूडेंट क्लास के ऑब्जेक्ट को जो है हम लोग JDBC को दे देते थे, ठीक है। उसके बाद हम लोग अपना खुद का यहाँ पर क्या-क्या करते थे, अपना जो है खुद ही लॉजिक लिख रहे हैं डेटाबेस में सेव करने का। उसके बाद हम लोग जो है डेटाबेस से कनेक्शन करने का भी लॉजिक लिख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग जो है ट्रांजैक्शन को मैनेज करने का भी देख रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद हम लोग एक्सेप्शन हैंडलिंग भी देख रहे हैं, ठीक है, एक्सेप्शन हैंडलिंग भी देख रहे हैं, ठीक है। तो JDBC क्या करता था, वो डेटा हमारा डेटाबेस में स्टोर कर लेता था, ठीक है। और रिस्पॉन्स में हमें जो है उस तरह हम लोग जो है कुछ फेच भी कर सकते हैं JDBC से। अब JDBC में प्रॉब्लम्स क्या हुई, we need to write a lot of code before and after executing the query, such as creating connection statement and closing, uh, result set. तो तुमको पता होगा जब हम लोग ने यहाँ पर Spring JDBC पढ़ी थी तो तुमको पता होगा कि Spring JDBC में जो है हम लोगों ने कितनी सारी जो है चीज़ें फेस करी थी, ठीक है। तो यहाँ पर स्प्रिंग जेडीबीसी में, सॉरी जेडीबीसी में, नॉर्मल जेडीबीसी में, नॉर्मल जेडीबीसी में तुमको पता होगा अगर तुमने मेरी सीरीज़ देखी है या किसी से भी पढ़ा होगा कि उसमें हम लोगों को कनेक्शन का प्रोग्राम लिखना पड़ता था, मैनुअल क्वेरीज लिखनी पड़ती थी, जैसे कि सेलेक्ट स्टार फ्रॉम ऐसे करके। उसके बाद हम लोगों को सारी जो है सर्विसेज जो भी हम प्रोवाइड करा रहे हैं, जैसे कि डेटाबेस में डेटा सेव करना, फेच करना, डिलीट करना, वो हम लोगों को खुद ही से लिखना पड़ता था, ठीक है। तो ये कई सारी प्रॉब्लम्स होती थी, एक्सेप्शन हैंडलिंग, Transaction management, ये सारी जेडीबीसी के साथ प्रॉब्लम थी, ठीक है। तो अब जेडीबीसी के बाद यहाँ पर जेडीबीसी में ये प्रॉब्लम थी, तो इसीलिए ओवरकम करने के लिए क्या आता है, स्प्रिंग जेडीबीसी, ठीक है। तो बेसिकली जेडीबीसी के बाद जो है Spring framework एक्चुअल में इंट्रोड्यूस होता है। तो Spring framework के अंदर जो है ये एक मॉड्यूल होता है स्प्रिंग जेडीबीसी। जैसा कि तुमको यहाँ पर स्प्रिंग कोर में हम लोगों ने यहाँ बताया था कि ये देखो स्प्रिंग जेडीबीसी एक मॉड्यूल होता है पूरे Spring framework में, ठीक है। तो जब हमारे पास Spring framework नहीं हुआ करता था तब हम लोग जेडीबीसी ही यूज़ करते थे, नॉर्मल जेडीबीसी। तो जब स्प्रिंग जे, जब हमारे पास Spring framework आया तो हम लोगों ने जेडीबीसी को स्प्रिंग के साथ यूज़ करने के लिए सोचा, ठीक है। तो अब स्प्रिंग जेडीबीसी में क्या होता है, स्प्रिंग जेडीबीसी में जो मेन काम हम लोग करते हैं वो हमारा जेडीबीसी टेम्पलेट के थ्रू करते हैं। जो भी हमारा मेन काम होता है किसके थ्रू करते हैं, जेडीबीसी टेम्पलेट के थ्रू। जेडीबीसी टेम्पलेट जो है काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स जो है जेडीबीसी एपीआई की सॉल्व करता है। मतलब जो हमारा ट्रेडिशनल जेडीबीसी अप्रोच होता था उससे कई सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देता है जेडीबी स्प्रिंग जेडीबीसी। तो क्या क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है, सबसे पहली बात तो ये है कि हमको जो है यहाँ पर कनेक्शन का प्रोग्राम बार बार नहीं लिखना पड़ता है, ठीक है। तो जो हम लोग जेडीबीसी एपीआई के अंदर कनेक्शन का प्रोग्राम लिखते थे, प्रिपेयर स्टेटमेंट का ऑब्जेक्ट गेट करते थे, दुनिया भर की और भी काफ़ी चीज़ें करते थे अगर तुम लोगों को पता होगा, तो वो सारी चीज़ें हम लोगों को स्प्रिंग जेडीबीसी में नहीं करनी पड़ती हैं। तो ये हमारा काफ़ी टाइम जो है बचा लेता है। लेकिन स्प्रिंग जेडीबीसी में भी कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। स्प्रिंग जेडीबीसी में भी कुछ प्रॉब्लम है, तभी Spring ORM आता है। तो स्प्रिंग जेडीबीसी में क्या प्रॉब्लम है, we need to still write lot of code compare to other popular framework. अगर हम किसी अदर पॉपुलर फ्रेमवर्क्स की बात करें जावा के अलावा, तो उसमें इतना काम नहीं होता है जितना स्प्रिंग जेडीबीसी में काम होता है, ठीक है। अब स्प्रिंग जेडीबीसी में तुमको अभी भी मैनुअल क्वेरीज लिखनी पड़ती हैं। तो तुमको पता होगा हम लोग ने स्प्रिंग जेडीबीसी जस्ट खत्म करी है, तुमको पता होगा यहाँ पर हम लोग मैनुअल क्वेरीज इस तरीके से लिख रहे हैं, ठीक है। ये देखो इस तरीके से मैनुअल क्वेरीज लिख रहे हैं। और देखो यहाँ पर सर्विसेज भी हम लोग खुद ही लिख रहे हैं। सेव स्टूडेंट करने के लिए इतना चार लाइन का कोड, अपडेट स्टूडेंट करने के लिए इतना चार लाइन का कोड, तो मतलब जो भी सर्विस हमको चाहिए उसका कोड भी हम लोग खुद ही लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम थी हमारी Spring JDBC में। और साथ के साथ एक प्रॉब्लम ये भी है कि जब हम लोगों को कभी डेटा फेच करना होता था तो रो मैपर का यूज़ करना पड़ता था, तो रो मैपर को भी हमें कॉन्फ़िगर करना पड़ता था अपने कोड में, जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर ये किया हुआ था, ठीक है। तो ये सारी कुछ प्रॉब्लम्स थी हमारी Spring JDBC में। इसीलिए अब आता है Spring ORM. तो तुम लोगों को पता होगा कि हमने जो है Hibernate के बारे में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, ठीक है। Hibernate की भी सीरीज़ हमने पढ़ी हुई है। तो Hibernate जो है वो क्या है, स्पेसिफिकेशन है, ठीक है। Hibernate क्या है, ये तुम्हारी स्पेसिफिकेशन है, ठीक है। जैसे अपना इंटरफेस होता है समझ लो वैसा ही कुछ है। Hibernate क्या है, स्पेसिफिकेशन है। तो Hibernate जो है हमें कई सारे इनबिल्ट मेथड्स प्रोवाइड कराता है। इनबिल्ट मेथड वो कौन सारे प्रोवाइड कराता है, जैसे कि लेट सपोज डेटा सेव करने के लिए सेव मेथड, डेटा अपडेट करने के लिए लेट सपोज की अपडेट मेथड, डेटा डिलीट करने के लिए लेट सपोज डिलीट मेथड, ठीक है, डेटा गेट करने के लिए गेट मेथड, और एक होता है लोड ऑल मेथड। तो ये सारे मेथड जो है हमको Hibernate प्रोवाइड कराता है। तो इसमें क्या होता है कि अगर हमको सेव करना हो डेटा तो अपना ऑब्जेक्ट जो है वो सेव मेथड के अंदर पास कर दो। जैसे ये सेव मेथड है, अपडेट मेथड है, सिंपली हमको अपने ऑब्जेक्ट इस मेथड्स के अंदर पास कर देने हैं और हमारा सारा एसक्यूएल वाला काम हो जाएगा। क्वेरीज जो हम लोग लिखते थे यहाँ पर वो हम लोगों को अब नहीं लिखनी पड़ेगी, जो मैनुअल क्वेरीज हम लोग यहाँ लिखते थे। तो Hibernate ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स प्रोवाइड कराता है, जिसकी वजह से हम लोग स्प्रिंग के साथ अब ORM टूल यूज़ करने लग गए, ठीक है। तो स्प्रिंग के साथ हम लोग क्या यूज़ करने लग गए, वर्किंग विद Spring ORM, ठीक है। तो स्प्रिंग के साथ हम लोग क्या यूज़ करने लग गए, ORM टूल्स यूज़ करने लग गए। अब ORM टूल्स जो होते हैं वो कई सारे होते हैं, जैसे कि हम लोगों ने ऑलरेडी यहाँ देखा, एक होता है आईबैटिस, Hibernate, JDO, कई सारे, लेकिन हम लोग क्या यूज़ करते हैं, Hibernate यूज़ करते हैं, ठीक है। तो स्प्रिंग के साथ हम लोग जो है अब Hibernate को यूज़ करना शुरू कर दिए। तो तुमने Hibernate की सीरीज़ में ऑलरेडी देखा है कि Hibernate की सीरीज़ में हम लोग कोई क्वेरीज वगैरह कुछ नहीं लिखते हैं, सीधा ये मेथड्स होते हैं, जैसे कि ये मेथड्स थे save, update, delete, get, load, इन मेथड्स को खाली यूज़ में लेते हैं और हम लोगों को कोई जो है क्वेरीज वगैरह लिखने की कोई झंझट नहीं पड़ती है, जो भी हम लोग अभी तक यहाँ पर मैनुअल क्वेरीज लिखते चले आ रहे थे यहाँ पर, ठीक है। तो वो हम लोग को लिखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। अब Spring ORM में हम लोग किस तरीके से काम करते हैं, जिस तरीके से सेम हम लोग Hibernate में काम करते थे वैसा ही सेम इसमें करते हैं। लेट सपोज कि ये तुम्हारी जावा क्लास है, ठीक है, ये लेट सपोज तुम्हारी एक जावा क्लास है स्टूडेंट। अब इस स्टूडेंट क्लास को तुमको जो है सेव करना है डेटाबेस में। तो अभी तक हम लोग क्या करते आ रहे थे, हम लोग मैनुअली टेबल क्रिएट करते थे, हम लोग डेटाबेस में जाते थे और मैनुअल टेबल क्रिएट करते थे, क्रिएट टेबल इस तरीके से करके, ठीक है। लेकिन Spring ORM का का यूज़ करने से क्या फ़ायदा हुआ, जो ये ORM टूल होता है जिसको हम लोग Hibernate बोल रहे हैं, मतलब यहाँ पर क्योंकि हम लोग ORM टूल्स में Hibernate को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। बार बार बता रहे हैं ORM टूल्स कई सारे होते हैं, हाइबर आई आईबैटिस, Hibernate, JDO और भी कई सारे हो गए, लेकिन हम लोग Hibernate टूल को यूज़ कर रहे हैं एज अ ORM टूल। तो Hibernate क्या करता है, जो भी तुम्हारी जावा क्लास होती है उसी का ऑब्जेक्ट जब हम लोग बनाते हैं तो हम लोगों को अब ऑब्जेक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है। Hibernate क्या करेगा, स्टूडेंट क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएगा और वो क्या करेगा, एग्जैक्टली सेम टेबल जो है वो तुम्हारे डेटाबेस के अंदर जो है बना देगा, ठीक है। और यहाँ पर तुम्हारे जितने यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ होंगी उतने ही कॉलम वो ऑटोमेटिक बना देगा। तो यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें उसने सॉल्व करी, ऑटोमेटिक टेबल क्रिएशन सबसे पहली चीज़ तो उसने सॉल्व करी, ऑटोमेटिक टेबल क्रिएशन, ठीक है। एक चीज़ तो उसने Spring ORM में ये सॉल्व हुई। दूसरी चीज़ Spring ORM क्या सॉल्व करता है, वो हमको जो है ऐसे मेथड्स प्रोवाइड कर देता है, save, update, delete, load, get, ये वाले मेथड, जिसकी वजह से हमको क्वेरी लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो automatic, automatic writing of x, या फिर ये कह दो no need to write SQL query, no need to write SQL queries, ठीक है। तो ये जो है दो main problems Spring ORM solve करता है, ठीक है। How to work with Spring ORM। अब बात ये आती है, अभी तक हम लोगों ने समझ लिया Spring ORM क्या होता है। स्प्रिंग हमारा फ्रेमवर्क है और साथ में अगर हम उसके कोई ORM tool use कर लेते हैं, जैसे कि आईबैटिस हो गया, Hibernate हो गया, तो उसी को हम बोलते थे Spring ORM। अब बात आती है कि Spring ORM को हम यूज़ कैसे करेंगे। अगर तुमको अच्छे से याद हो तो जब हम लोग Spring JDBC पढ़ते थे तो वहाँ पर हमने बार-बार बताया था कि Spring JDBC में हम लोगों को JDBC template की ज़रूरत पड़ती है। ये देखो, Spring JDBC में हम लोगों को JDBC template की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अब Spring ORM में क्या है कि Spring ORM में हम लोग यहाँ पर ORM tool क्या यूज़ कर रहे हैं, Hibernate यूज़ कर रहे हैं, जस्ट अभी बताया था, ठीक है। तो यहाँ पर हमको चाहिए होता है Hibernate Template का ऑब्जेक्ट, ठीक है। We need Hibernate template object to write the Spring ORM programs. Hibernate template provide some methods like save, update, get, load all, ठीक है। तो हमको Spring ORM के प्रोग्राम्स को लिखने के लिए Hibernate Template की ज़रूरत पड़ती है। तो Hibernate Template अब हम लोग कैसे क्या करेंगे, देखो सबसे पहले हम लोग अपनी जो है स्टूडेंट डाओ क्लास बनाते हैं। इसको हम लोग सर्विस क्लास भी बोल सकते हैं, जिसके अंदर हमारे सारे सर्विसेज होती हैं कि हमें स्टूडेंट सेव करना है, डिलीट करना है, वो सब, ठीक है। अब इस क्लास को ज़रूरत होती है Hibernate Template की, ठीक है। तभी तो वो Hibernate Template का यूज़ करके जब इस क्लास के अंदर की तुम बात करोगे, इस क्लास के अंदर जब Hibernate Template का ऑब्जेक्ट होगा, ये जो तुम्हारा है Hibernate Template का ऑब्जेक्ट, मान लो Hibernate Template का ऑब्जेक्ट ये है, तभी तो तुम इसी टेम्पलेट के ऑब्जेक्ट को यूज़ करके जो है सेव मेथड कॉल करोगे, इसी टेम्पलेट का ऑब्जेक्ट यूज़ करके तुम जो है, अ, डिलीट मेथड कॉल करोगे, ठीक है। इसी टेम्पलेट का ऑब्जेक्ट यूज़ करके तुम जो है गेट मेथड कॉल करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर तुम्हारी जो सर्विस क्लास है इसको किस चीज़ की ज़रूरत है, Hibernate Template की। Hibernate Template को किसकी ज़रूरत है, सेशन फैक्ट्री की।
अगर Hibernate का तुम लोगों को याद हो तो हम लोग उसके अंदर प्रोग्राम जब लिखते थे तो स्टार्टिंग ऐसे करते थे, यहाँ पर new configuration dot configure dot build session factory, build session factory. तो ये हमें क्या रिटर्न करता था? सेशन फैक्ट्री रिटर्न करता था, session factory S S N equals to. तो ये हमें सेशन फैक्ट्री जो है रिटर्न करता था। तो इसीलिए Hibernate Template को जरूरत पड़ती है सेशन फैक्ट्री की। अब सेशन फैक्ट्री क्या है? इंटरफेस है, ठीक है। तो अब इसका ऑब्जेक्ट तो हम Hibernate Template में इंजेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो जैसे कि हम लोग हाइबर, जब जेडीबीसी टेम्पलेट पढ़ते थे तो तुम्हें याद होगा कि जेडीबीसी टेम्पलेट को डेटा सोर्स के ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है। यहाँ पर जेडीबीसी टेम्पलेट को डेटा सोर्स के ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है, डेटा सोर्स तुम्हारा इंटरफेस होता है। तो हम लोग इसकी जो इंप्लीमेंटेशन क्लास है ड्राइवर मैनेजर डेटा सोर्स, उसको इंजेक्ट करते थे जेडीबीसी टेम्पलेट के अंदर। उसी तरीके से Spring ORM में जब Hibernate Template को सेशन फैक्ट्री की जरूरत पड़ती है तो हम लोग सेशन फैक्ट्री की जो इंप्लीमेंटेशन क्लास है, क्लास है लोड सेशन फैक्ट्री, हम इसको इंजेक्ट करेंगे। लेकिन अब लोड सेशन फैक्ट्री जो है वो अगेन डिपेंडेंट है डेटा सोर्स पे, समझ रहे हो। तो मतलब हमें जस्ट एक Hibernate का टेम्पलेट को बनाने के लिए हमें किसकी किसकी ज़रूरत पड़ रही है? हमें सबसे पहले सेशन फैक्ट्री की ज़रूरत पड़ रही है, मतलब सेशन फैक्ट्री के ऑब्जेक्ट की। तो सेशन फैक्ट्री की जो भी इंप्लीमेंटेशन क्लास है, जो कि लोग लोकल सेशन फैक्ट्री है, उसकी हम लोग ऑब्जेक्ट को इंजेक्ट करेंगे Hibernate Template में। लेकिन लोकल सेशन फैक्ट्री जो है वो डिपेंड करता है, मतलब उसको इंजेक्ट, वो, वो जो है डिपेंडेंट है डेटा सोर्स पे। डेटा सोर्स के अंदर हम लोग क्या सेट करते हैं तुमको पता ही है, डेटाबेस का password, URL, class path, user name. तो इसका ऑब्जेक्ट जो है डेटा सोर्स का वो इंजेक्ट करेंगे लोकल सेशन फैक्ट्री बीन के अंदर, और लोकल सेशन फैक्ट्री बीन का ऑब्जेक्ट जो है वो इंजेक्ट करेंगे Hibernate Template के अंदर, और Hibernate Template का जो ऑब्जेक्ट है वो इंजेक्ट होगा स्टूडेंट डाओ के अंदर, ठीक है। तो ये जो है तुम्हारी कॉन्फ़िगरेशन होती है Spring ORM की, जिसको हम लोग XML के थ्रू करके देखेंगे। करने को तो हम लोग जो है जावा बेस्ड भी कर सकते हैं एंड इसका कॉन्फ़िगरेशन। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, देखते हैं हम लोग किस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then keep learning. Shubham Nigam signing off.